Hello friends, welcome to golden career. आप लोगों को एक न्यूज़ यहाँ पर देना चाहेंगे जो पूरा जो मतलब अभी ज्वाइन नहीं किए हैं बैंक, उनको ये सब शायद चीज़ें पता नहीं होंगी कि जो बैंक का डीए है वो तीन तीन महीने पर रिवाइज़ होता है। तो नवंबर 2021 से अगेन आप लोग की सैलरी जो है वो फिर से बढ़ गई है। कितनी सैलरी है क्लर्क और ऑफिसर स्केल वन जो ज्वाइन करेंगे, दोनों की मैं यहाँ पर कैलकुलेट करके बताऊँगा। इंटरव्यू सीरीज़ हमारी ख़त्म हो चुकी है, लेकिन फिर भी इन केस अगर ज्वाइन करना है किसी को क्लासेस जिसमें हमने पूरा A to Z complete interview की क्लासेस ली हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कर सकते हैं। एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि थोड़ा सा लगता है कि हाँ इतने लोग कनेक्ट हो रहे हैं और बहुत सी चीज़ें अभी चैनल पे आने वाली हैं न्यू न्यू, ना सिर्फ बैंक की, अदर एग्जाम्स को लेकर के भी। एंड मैथ्स रीजनिंग की वीडियोस जो होती हैं शायद वो ना आए, क्योंकि उसके लिए कुछ हम टीचर हायर करने की सोच रहे हैं। अगर आप में से भी कोई पढ़ाना चाहता है जिसके अच्छे मार्क्स हैं तो प्लीज़ अपने मेल करिए हमें detail info at the rate golden career dot co dot in पर, info at the rate golden career C A R double E R dot C O dot in पर मेल करिए। अगर कोई मैथ्स रीजनिंग पढ़ाने में इंटरेस्टेड है तो हम उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। चलिए, एक हाँ रिक्वेस्ट ये थी आपसे कि कमेंट बॉक्स में देखिएगा, पहला लिंक एक मिलेगा चैनल का, मेरा ही दूसरा चैनल है टेक ट्रेल, तो एक रिक्वेस्ट है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए उस पर, उम्मीद है आपके एंड से ज़रूर मिलेगा। देखिए डीए क्या है बैंक का, हर तीन तीन महीने पे रिवाइज़ होता है, तो नवंबर मंथ में ये रिवाइज़ हुआ है और अब आपका प्रेजेंट में जो डीए है वो हो गया है आपका थर्टी पॉइंट थ्री एट परसेंट। तो अब इस डीए को देखते हुए आपकी सैलरी कितनी बनेगी, ये पहले हम बात कर लेते हैं क्लरिकल की, फिर हम बात करेंगे ऑफिसर, क्योंकि क्लरिकल की बहुत बार सैलरी रह जाती है कैलकुलेट करना। जब आप ज्वाइन करेंगे तो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये आपकी बेसिक पे होगी और एक आपको स्पेशल पे मिलेगा जो कि मिनिमम बारह सौ पचास रुपये मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो ये दो चीज़ें तो आपकी हो गई। और इसके अलावा अब आपको क्या मिलता है, सिक्सटीन पॉइंट फोर ज़ीरो परसेंट का क्या मिलता है, स्पेशल अलाउंस मिलता है, ठीक है। ये आ, आपको एक्चुअली जो मिलता है ये मिलता है सिर्फ बेसिक पे पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या होगा, स्पेशल अलाउंस निकाल लेंगे। स्पेशल अलाउंस आपका होता है कितना हो जाएगा, उन्नीस हज़ार नौ सौ का आप निकाल लीजिए, so sixteen point four zero percent, multiplied by sixteen point four zero, मैं यहाँ कैलकुलेटर में कर रहा हूँ, डिवाइड बाई हंड्रेड, तो ये आपका बनता है बत्तीस सौ चौंसठ रुपये, ठीक है। अब क्या होगा, अब आपको मिलेगा डीए। डीए किस किस कंपोनेंट पे मिलेगा, आपको बेसिक पे पे भी मिलेगा, स्पेशल पे पे भी मिलेगा और स्पेशल अलाउंस पे भी मिलेगा। तो कुछ नहीं करना है, उन्नीस हज़ार नौ सौ प्लस बारह सौ पचास प्लस बत्तीस सौ चौंसठ ये हम जोड़ देंगे और इस पर थर्टी पॉइंट थ्री एट परसेंट हम निकाल लेंगे। तो आपका जो डीए बनता है वो बनता है सात हज़ार चार सौ सोलह रुपये नाइन्टी एट पैसे, ये हो गया। अब आपका बनेगा H R A. H R A किस पे मिलेगा आपको? बेसिक पे और स्पेशल पे पे एच आर ए मिलेगा। एच आर ए होता है आपका ten point two five percent, ठीक है, उन्नीस हज़ार नौ सौ प्लस बारह सौ पचास, ये आपका इक्कीस एक सौ पचास हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई ten point two five percent, तो आपका कितना एच आर ए बना? दो हज़ार एक सौ सड़सठ रुपये एट एट पैसे। अब इन सबको आप जोड़ लो, मिनिमम अब क्लर्क की सैलरी इतनी हो गई है, मतलब इतनी तो मिलेगी ही मिलेगी, बाकी थोड़ा बहुत ऊपर हो सकती है। कोई अगर हेड कैशियर है, कोई जे आई बी सी आई बी कर लेता है तो उसकी सैलरीज तो यहाँ पर ज़्यादा हो ही जाएंगी। फ़िलहाल ये सैलरी कितनी हो रही है आपकी? ये हो रही है आपकी thirty three thousand nine hundred and ninety eight rupees eighty six पैसे। ये हो गई आपकी ग्रॉस सैलरी, लगभग चौंतीस हज़ार रुपये, एक दो रुपये कम है। अच्छा, बहुत बार लोग बात करते हैं सर डिडक्शन भी तो होते होंगे। देखिए इसमें एन पी एस कटेगा, एन पी एस कितना कटेगा? बेसिक पे का दस परसेंट कटेगा आपका, यानी आपका उन्नीस सौ नब्बे रुपये एन पी एस कटेगा। बाकी आपका टैक्स तो क्लरिकल तो टैक्स के दायरे में आएंगे ही नहीं, तो आपका जीरो टैक्स कटेगा, सिर्फ इतना डिडक्शन होगा और कोई डिडक्शन नहीं होगा। ठीक है, ये हो गई क्लरिकल की सैलरी नवंबर महीने में। बाकी आपका फिर फरवरी में रिवाइज होगा, तब की बात हम तब कर लेंगे। ऑफिसर की सैलरी की अगर हम बात करें तो ऑफिसर का जो बेसिक पे होता है वो होता है थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपये बेसिक पे हो गया। अब ऑफिसर को एच आर ए कितना बनता है? देखिए एच आर ए अलग अलग है ऑफिसर में, सेवन परसेंट है रूरल में, एट परसेंट है सिटी में, बाकी मेट्रोज़ में लगा, मेट्रोज़ में आर आर बी होती नहीं है, यहाँ पे सिर्फ मैं आर आर बी की बात कर रहा हूँ। एंड बाकी अगर आप ज़्यादा एच आर ए क्लेम करते हैं, आपकी सिटी में पोस्टिंग है, सिटी में रह रहे हैं, तो वो बारह परसेंट भी हो सकता है, लेकिन यहाँ हम कैलकुलेशन करेंगे सात परसेंट के हिसाब से। तो एच आर ए कितना हो जाएगा? यहाँ पर हम थर्टी सिक्स थाउजेंड का सिक्स सेवन परसेंट निकालते हैं, तो ये होता है आपका पच्चीस सौ बीस रुपये। उसके बाद क्या मिलता है आपको? अगेन स्पेशल अलाउंस मिलता है। तो यहाँ भी जो स्पेशल अलाउंस है ऑफिसर्स का वो भी कितना है? Sixteen point four zero percent. ये हम छत्तीस हज़ार का निकालेंगे तो छत्तीस हज़ार का सोलह दशमलव चार परसेंट निकालेंगे तो ये होता है उनसठ सौ चार रुपये। ठीक है, बेसिक पे हो गया, एच आर ए हो गया, स्पेशल अलाउंस हो गया। अब क्या होगा आपका डी ए। डी ए आपको किस पे मिलेगा? स्पेशल अलाउंस पे भी मिलेगा और आपका बेसिक पे भी मिलेगा। तो ठीक है, क्या हम कर लेंगे? फाइव नाइन ज़ीरो फोर में क्या जोड़ देंगे? थर्टी सिक्स थाउजेंड, कितना हो गया? Four one nine zero four. अब इसका हम डी ए निकाल लेंगे। डी ए हमने अभी बताया कितना है, थर्टी पॉइंट थ्री एट परसेंट। तो जब हम इकतालीस हज़ार नौ सौ चार का थर्टी पॉइंट थ्री एट परसेंट निकालेंगे तो ये आपका होता है one two seven three zero point four four. ठीक है, बेसिक पे हो गया, एच आर ए हो गया, स्पेशल अलाउंस हो गया, डी ए हो गया, इतने ही कंपोनेंट होते हैं। आपकी जो सैलरी स्लिप्स होती हैं उनमें कंपोनेंट अलग लिखे होते हैं, डी ए अलग लिखा होता है और स्पेशल अलाउंस पे डी ए अलग लिखा होता है। अब कुछ नहीं करना है भैया, इन सबको जोड़ देना है। चलिए हम जोड़ के देख लेते हैं। थर्टी सिक्स थाउजेंड plus two five two zero plus five nine zero four plus one two seven three zero, one two seven three zero. तो दोस्तों यहाँ पे आपकी स्टार्टिंग जो पहली सैलरी बनेगी आज की डेट में वो फाइव सेवन वन फाइव फोर होगी। अब ये आपकी नवंबर दिसंबर जनवरी की है, फरवरी में आपका फिर से डीए रिवाइज होगा, उसके बाद ये बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है। घटना बहुत कम होता है कि अगर डीए कम हो जाए, महंगाई बहुत कम होगी तो फिर हो सकता है दो सौ चार सौ रुपये घट जाए, लेकिन फिफ्टी सेवन थाउजेंड सैलरी मिलती है। यहाँ पर अगर हम डिडक्शन की बात करें तो बेसिक पे का आपका दस परसेंट यानी छत्तीस सौ रुपये आपका एनपीएस में जाएगा। बाकी आपका टैक्स जो भी बन रहा होगा उस हिसाब से कटेगा, नहीं बन रहा होगा नहीं कटेगा। टैक्स की कैलकुलेशन कैसी होती है, अगर आपको ये वीडियो जानना है तो कमेंट करिए, हम ज़रूर इसकी वीडियो बना देंगे। कितनी सैलरी हो, कैसे टैक्स बचा सकते हैं, कब तक आप क्या-क्या कर लें तो टैक्स आपका नहीं कटेगा, ज़ीरो रहेगा, ये सब चीज़ें हम आपके लिए लेकर आ सकते हैं। आ, कमेंट करके बताइएगा। एंड प्लीज़ रिक्वेस्ट है, पहला कमेंट देखिएगा, वहाँ पर एक चैनल का लिंक है, उसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you and all the very best for your future.